नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 26 अक्टूबर मंगलवार शाम सवा पांच बजे राजस्थान की 11 बड़ी खबरें। देश में पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों ने आम आदमी को परेशानी में डाल दिया है। देश के ज्यादातर राज्यों में पेट्रोल डीजल की कीमतें 100 रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गई हैं। ऐसे में सरकार पेट्रोल डीजल की कीमतों को कम करने की कोशिश में लगी है। इस बीच पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने मंगलवार को इस पर कहा है कि वे सऊदी अरब, गल्फ देशों और रूस में पेट्रोलियम मंत्रियों से बातचीत कर रहे हैं। पुरी ने आगे कहा कि वे कई स्तरों पर काम कर रहे हैं। बांसवाड़ा के घाटोल उपखंड के सांगोली गांव में मंगलवार सुबह बच्चों से भरी निजी स्कूल की बस पलट गई। करीब 25 बच्चों के घायल होने की सूचना है। इनमें से कुछ बच्चों को बांसवाड़ा जिला अस्पताल भिजवाया गया। वहीं करीब 6 बच्चों को घाटोल सीएचसी में इलाज के लिए भेजा गया। राजस्थान में कांग्रेस के नेता आने वाले समय में फिर से सड़कों पर उतरकर केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते नजर आएंगे। मोदी सरकार के खिलाफ कांग्रेस ने राजस्थान सहित देश भर में जन जागरण अभियान शुरू करने का फैसला किया है, जिसमें कांग्रेस सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करेगी। कांग्रेस के जन जागरण अभियान, मेंबरशिप अभियान और चुनावी राज्यों की रणनीति का रोडमैप तैयार करने के लिए आज दिल्ली में कांग्रेस प्रदेशाध्यक्षों, महासचिवों और प्रभारियों की बैठक हो रही है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को सुनवाई की। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार लगाई है। किसानों पर कार चढ़ा देने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाते हुए कहा कि घटना के सिर्फ 23 चश्मदीद क्यों हैं। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को और अधिक गवाह एकत्र करने, उनके बयान दर्ज करने और उन्हें सुरक्षा मुहैया कराने का भी आदेश दिया है। राजस्थान के अजमेर में देश में बढ़ते अपराधों के आंकड़ों के विरोध में नारी सम्मान रैली निकाली गई। अजमेर के विभिन्न महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं ने स्थानीय गांधी भवन से कलेक्ट्रेट तक बलात्कारियों के खिलाफ आक्रोश व्यक्त करते हुए जागरूक करने के मकसद से काली पट्टी बांधकर रैली निकाली। जयपुर में मोती डूंगरी किले के आसपास एक तेंदुए का मूवमेंट नजर आया है। पिछले 3 दिनों से यह तेंदुआ जेएलएन मार्ग स्थित मोती डूंगरी की पहाड़ियों में देर रात घूम रहा है। यह तेंदुआ वन विभाग के कैमरों में भी ट्रैप हुआ, लेकिन पकड़ने के लिए लगाए गए पिंजरे में कैद नहीं हो सका। लिहाजा तेंदुए की आबादी क्षेत्र में कभी भी घुसने की दहशत में किले की तलहटी में बसी गणेश नगर कॉलोनी में स्थानीय लोगों ने सोमवार को रात जागते हुए गुजारी। मेनिनजाइटिस यानी मस्तिष्क ज्वर के संभावित इलाज की दिशा में एक बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है। कोपेनहेगन और लुंड यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने चूहों पर किए एक अध्ययन में मेनिनजाइटिस के बैक्टीरियल संक्रमण को शरीर की ही प्रतिरक्षी कोशिकाओं के जरिए खत्म करने में सफलता पाई है। मतलब ये है कि संक्रमण को एंटीबायोटिक के बगैर ही खत्म किया जा सकता है। यह निष्कर्ष एनएल्स ऑफ न्यूरोलॉजी जर्नल में प्रकाशित हुआ है।
कांग्रेस की आज एक अहम बैठक नई दिल्ली में शुरू हुई। ये बैठक पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों के मद्देनजर बुलाई गई है। बैठक में पार्टी के सभी शीर्ष पदाधिकारियों के अलावा विधानसभा चुनाव वाले राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष और प्रभारी भी हिस्सा ले रहे हैं। बैठक की अध्यक्षता पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी कर रही हैं। आपको बता दें कि अगले वर्ष उत्तर प्रदेश, पंजाब, गोवा, मणिपुर और उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव होने हैं। इनमें से कांग्रेस की सरकार केवल पंजाब में ही है। जैसलमेर से 31 अक्टूबर को शुरू हो रही हवाई सेवाओं से जहां खुशी का माहौल है, वहीं विमानन कंपनी द्वारा किराया राशि बढ़ाए जाने से लोगों को अपनी जेब कुछ और ढीली करनी पड़ेगी। दरअसल कोरोना काल में बंद हुई स्पाइस जेट की हवाई सेवाएं 31 अक्टूबर से दोबारा शुरू की जा रही है, लेकिन इस बार स्पाइस जेट कंपनी ने हवाई सेवाओं का किराया बढ़ा दिया है। 31 अक्टूबर से शुरू हो रही स्पाइस जेट की हवाई सेवाएं इस बार यात्रियों के लिए महंगी साबित होंगी। स्पाइस जेट ने इस बार अपनी हवाई सेवाओं के किराए में एक हजार रुपए तक की बढ़ोतरी की है। दौसा जिले के लालसोट क्षेत्र के रामगढ़ पचवारा के लोगों को जल्द ही बैंकिंग सुविधा का लाभ मिलेगा। वित्त मंत्रालय की स्वीकृति के बाद एसबीआई प्रबंधन ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी है। बैंक खुलने के बाद यहां के लोगों को लालसोट नहीं जाना पड़ेगा। इस संबंध में पिछले दिनों सांसद जसकौर मीणा ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात कर मांग रखी थी। इसके बाद एसबीआई द्वारा सर्वे कर मंत्रालय को रिपोर्ट भेजने पर केंद्र सरकार द्वारा दी गई स्वीकृति की जानकारी वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ ने सांसद मीणा को पत्र भेजकर दी है। दीपावली त्योहार को लेकर अजमेर नगर निगम की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। शहर के सभी चौराहों के साथ ही चौपाटी, स्मारक, उद्यान और सरकारी विभागों पर लाइट लगना शुरू हो गया है, ताकि दीपावली पर शहर लाइटों से जगमगाता रहे। वहीं दीपावली पर तीन दिन सुभाष उद्यान लोगों के लिए निःशुल्क रहेगा और अनासागर के बीच टापू में आतिशबाजी भी की जाएगी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।